क्रिकेट क्रेजी देश के काबिल खिलाडी इनकी रगों में दोड़ता है क्रिकेट का ज्युनूँद मैं मानता नहीं कि आरे खेल तो पेले खेलूँगा बाद में घर का कम खेल वही है लेकिन अंदाल जुदा तु कर्केट अंदू स्पोर्ट रेकें बिलिए वाद यहाद तो इस वाद पार तो नहीं पर पिछ वही है लेकिन पैट बॉल जरा हक जोश और जजबा वही लेकिन खिलाडी थोड़े अलग इनकी आँखों में रोशनी नहीं होसला आसमानी है जरा है जरा हमता आम लोगों से कम है लेकिन जजबा और जोश ऐसा कि जब चौके छटके मारते हैं तो देखने वालों के खोश उड़ जाते हैं आपको मिलवाएंगे इन 2020 क्रिकेट के पाबिलों से लेकिन सबसे पहले हम आपको खबरों की क्रेजबिलिटी विश्वस्नियता के बारे में बता दे इसका पहला पैमाना होता है कि हमारा रिपोर्टर मौके पर मौझूद है या नहीं तो हम आपको बता दे कि इस खबर में हमारा रिपोर्टर मौके पर मौझूद रहा दूसरे विश्वस्नियता है कि खबर की पुष्टी की गई है या नहीं तो ये खबर 100 फीसदी सही और विश्वस्नियता है तीसरा पैमाना है गवा या एक्सपर्ट की राए तो इस खबर में साथ खुद टीम मेंबर्स और क्रिकेट असोसियेशन फॉर दे ब्लाइन इंडिया के प्रेजिडेंट मौझूद है और चौथा पैमाना है कि खबर की तक्नीकी विश्वस्नियता क्या है यानि इस खबर में दिखाएगा विडियो पर भरोसा किया जा सकता है कि नहीं चूकि एक जी मीडिया ने शूट किया है विडियो इसलिए आप इसकी विश्वस्नियता पर यकीन कर सकते हैं तो चलिए आपको मिलवाते हैं ब्लाइंड क्रिकेट टीम के कप्तान अजे कुमार रेड़ी और उनकी टीम जो दुनिया को बताने को बेताब है कि 2014 के वर्ल कप में उनकी जीत बाइचांस नहीं बाइट कारिज थी वो एक बाद फिर दुनिया जीतने को तयार है 2000 ब्लाइंड टी 20 वर्ल कप में पाकिस्तान को हरा कर भारत को वर्ल चैंपियन बनाने वाले योधा एक बार फिर दुनिया पता करने के लिए तयार है आखों में उजाला कम है लेकिन हिम्मत की मशाल दिल में जला कर चलते है 31 जनवरी भारत में ब्लाइंड टी 20 वर्ल कप का घमासान शुरू होने जा रहा है और टी 20 के रण के लिए इंडियन ब्लाइंड क्रिकेट पूरी तरह से तयार है मैदान पर विरोध्यों को पठकनी देने की रणनीती बनाने वाले ये खास खिलाडी दिल्ली में बिलकुल अलग और बेहवख खास अंदाज में नज़र आए हमारे क्रिकेट क्रेजी देश में जहां लोगों की रगों में क्रिकेट जुनून बन कर दोड़ता है और क्रिकेटर्स किसी भगवान से कम नहीं माने जाते वहीं इन खास क्रिकेटर्स को भी इस बार अलग अंदाज दिया गया है और ये पहला मौका है जब ब्लाइंड क्रिकेटर्स के लिए इस तरह के डिजाइनर सूट तयार किये गए हैं जब हम वापस ये ओफर आया है तो वे वेरी एंथूजियार्ट के बाद भी इस लेवल तक पहुँचके अपनी महनत से और इस लेवल तक पहुँचके गेम खेल रहे हैं तो एक कही हमारा इमोशनल फैक्ट स्टेड़ी बाजनर कौन से जुड़ता है ट्रिकेट केट खृईधने के पैसे नहीं थे तो किसकी के परिवार लेकी भी देख नहीं सकता लेकिन फिर भी इन्होंने हार नहीं मानी किन-किन मुश्किलों का सामना करना पड़ा कम पहुंचने के लिए कि मुश्किल तो मेरे घर में मेर मामी जो यह में ब्लाइंड है मैं भी परसल बैंड हूँ मैं पापा ने यह मामी को डिवर्स दे दिया वही सोच मुझे बहुत दुख लग रहा की और घर में मामी मुझे मुझे मना करते की तुम खेलने मात जाओ इसे बोलते घर में काम करने इन सभी खिलाडियों की ट्रेनिंग बहुत चुनौती पूर्ण होती है इस खेल में आखों, कान, फीलिंग और बॉडी के साथ कॉडिनेशन करना पड़ता है हर खिलाडि की ट्रेनिंग क्यातिगरी के हिसाब से अलग होती है एक क्रिकेट क्रेजी नेशन है क्रिकेट से हम बहुत सारा मोटिवेशन लेता है हमारा क्रिकेट हीरोस को देखके हम यू ऐसे बनना चाहता है ये फालो करके हमारा किलाडियों ने हमरा विशली इंपेर्ड क्रिकेटर्स टी ट्वेंटी ब्लाइंड वर्ल्ड कप में मेजबान भारत का पहला वेस्ट इंडीस से बिल्ली में होगा टूर्नमेंट 12 फरवरी तक चलेगा और फाइनल मुकाबला बंगलूरू में खेला जाएगा इस बार का वर्ल्ड कप पिछली बार से बड़ा और बहतर है इसमें कोई दो राएं नहीं है कि ब्लाइंड प्रिकेट टीम के खिलाडियों के जोश और जज़बे में कोई कमी नहीं है लेकिन आस्ट्रेलिया, पाकिस्तान, वेस्ट इंडीस, नेपाल जैसी साथ मुकाबला करके, क्या एक बार फिर ये खिलाडी टी-ट्विंटी वर्ल्ड कप अपने नाम कर पाएंगे ये देखना दिल्चस्प होगा तो यहाँ पर जितने भी खिलाडी खड़े हैं सत्रा खिलाडी हैं और सत्रा अलग-अलग हिम्मत की कहानिया है किस तरह से उन्होंने यहां तक का सफर तैखिया वो काबल ये तारीफ है और इनकी हिम्मत और इनके जजबे को देखकर एक शेर याद आता है कि खानों से हर्गिस ना घबराना चाहिए ऐसे में तो सिर्फ खुद को आजमाना चाहिए दिल्ली से कामरे परसन अजजए के साथ रूफी ज़े दी जी मीटिया